हे दोस्तों, Quant Mutual Fund हाउस की तरफ से एक और चौंकाने वाली खबर निकल के आई है। जो Quant Mutual Fund हाउस है उनके जो Cfo साहब है हर्षल पटेल जी, उन्होंने Resign दे दिया है। तो अब हम Video में आगे बढ़े, Cfo कौन है, कौन से नए Cfo आएंगे, Cfo का काम क्या है, क्या इससे आपको डरना है, नहीं डरना है, आपको क्वांट को छोड़ना है, पैसे निकाल लेने हैं, सारी की सारी चीजों पे बात करेंगे और आपको डिटेल में बताएंगे कि भैया ये क्यों हुआ है, क्या आपके लिए ये सही है या नहीं है। तो दोस्तों Video के अंदर एंड तक जुड़े रहिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल के आइकन को दबा दीजिएगा और हमारे को अपना प्यार देते रहिएगा, क्योंकि मैं हूं आपका दोस्त तरुण गोला और स्वागत है मेरे चैनल the active tarun पे। तो देखिए, सबसे पहले मैं आपको बता दूं एक Cfo होता क्या है। Cfo की फुल फॉर्म होती है chief finance officer. Chief financial officer of किसी भी कंपनी का एक Cfo जो होता है वो आप समझ लीजिए पूरा का पूरा जो अकाउंट्स डिपार्टमेंट होता है उसका हेड होता है, उसका चीफ होता है। बिना Cfo की मर्जी के फाइनेंस से रिलेटेड किसी भी निर्णय के अंदर पत्ता नहीं हिलता है, चाहे वो बैलेंस शीट से रिलेटेड हो, कोई भी फाइनेंशियल एक्टिविटी हो, कोई भी ऑडिट हो, किसी भी तरीके का कोई भी फाइनेंशियल आप ये समझ लीजिए कोई भी निर्णय है वो Cfo के बिना नहीं हो पाता। और हर कंपनी के अंदर Cfo होता भी नहीं है। जो बड़ी-बड़ी कंपनीज हैं उनके अंदर ही Cfo लोग होते हैं, क्योंकि Cfo का आप ये समझ लीजिए हर कोई कंपनी अफोर्ड भी नहीं कर सकती, क्योंकि Cfo अपने आप में बहुत ही बड़ी एक डेजिग्नेशन होती है। तो अब बात करते हैं हर्षल पटेल जी जो हैं, इन्होंने Resign दिया क्यों है। तो जहां तक खबर निकल के आई है, हर्षल पटेल जी ने जो, जो Resign दिया है वो दिया है फरवरी के अंदर, 19 फरवरी या 20 फरवरी के उन्होंने Resign दिया था। तो अभी जो सेबी का जो फ्रंट रनिंग का जो केस चल रहा है वो तो देखिए अभी पिछले महीने की बात है, और जो इन्होंने Resign दिया है वो दिया है फरवरी भी 19-20 फरवरी के आसपास दिया है, क्योंकि कोई भी बड़ा डेजिग्नेशन का एक ऑफिसर होता है, Cfo हो गया, सीईओ हो गया, कोई भी हो गया, उसका जो नोटिस पीरियड होता है एक कंपनी के अंदर, कॉर्पोरेट के अंदर कम से कम 3 महीने होता है। तो ये जो हर्षल पटेल साहब हैं, ये पिछले 3-4 महीने से रेजिग्नेशन पे चल रहे थे, नोटिस पीरियड पे चल रहे थे, ठीक है ना। तो इनकी जगह एक संदीप कटारिया जी है, आ, हाँ संदीप कटारिया जी हैं, उन्होंने ऑलरेडी 1 जुलाई से ज्वाइन कर लिया है, ठीक है ना। तो अगर देखा जाए, बात को समझने की कोशिश करें तो जो सेबी का फ्रंट रनिंग का जो केस चल रहा है उससे जो हर्षल पटेल जी ने ये Resign दिया है उसका कोई भी डायरेक्ट कनेक्शन होता हुआ नहीं दिख रहा है। और उन्होंने ऑफिशियल स्टेटमेंट भी दिया हर्षल जी ने कि भैया ये मैंने एक पर्सनल रीजन की वजह से दिया है, और जो Resign था उन्होंने ऑलरेडी फरवरी में दे दिया था, तो उस चीज को इससे कनेक्ट करना अभी तो ठीक नहीं रहेगा। अब बात करते हैं भैया कि आप लोगों के जो क्वेश्चंस है कि क्वांट के अंदर प्रॉब्लम आ रही है, क्वांट के अंदर बहुत सारी चीजें निकल के आ रही हैं, अभी सेबी ने इनके, इनके ऊपर रेड भी करी थी, इनके बैंगलोर ऑफिस में, और जो दूसरा मुंबई में या पुणे में जो इनका ऑफिस है वहां पे रेड करी थी। तो अभी जो वो केस है वो चल ही रहा है। तो देखिए आपको क्या करना है, आपके लिए क्या बेटर है। सबसे पहली बात, आपको घबराना नहीं है, आपको कोई भी पैसे नहीं निकालने हैं, आपको अपनी एसआईपी अभी बंद नहीं करनी है। देखिए कोई भी एएमसी होती है या कोई भी बड़ी संस्था है वो आती है, स्टॉक मार्केट हो गई या एएमसी हो गई, सबके सब आते हैं सेबी के अंतर्गत। तो अभी सेबी अपने आप में एक सबसे बड़ी संस्था है, आपको पता ही है। तो सेबी अभी पूरे का पूरा जो केस चल रहा है उसकी इन्वेस्टिगेशन चल रही है, उसका ऑडिट कर रही है, निरीक्षण कर रही है। और जब तक सेबी की तरफ से कोई ऑफिशियल न्यूज ना आ जाए, कोई ऑफिशियल स्टेटमेंट ना आ जाए कि भैया जो फ्रंट रनिंग का केस चला था उसके खिलाफ क्या हुआ, क्वांट वालों की गलती थी नहीं थी, इन्होंने कर भी रहे थे नहीं कर रहे थे, तो जब तक ऑफिशियल सेबी की तरफ से नहीं आता तब तक कुछ भी करना बेईमानी होगी आपका क्वांट वालों के साथ। तो क्योंकि देखिए Quant mutual fund house अपने आप में एक बहुत बड़ा mutual fund हाउस है। 2019 से आज तक इन्होंने तकरीबन नब्बे हजार से एक लाख करोड़ के असेट्स जमा कर लिए हैं और सबसे ज्यादा आप समझ लीजिए उभरती हुई एएमसी है और इनके रिटर्न्स भी बहुत अच्छे हैं, नो डाउट। इनके जो अभी जितने भी इनके प्लान्स चल रहे हैं, डायरेक्ट प्लान्स जो हैं, वो अभी इनके ठीक ठाक रिटर्न्स दे रहे हैं पिछले तीन चार साल के अंदर। तो पहले ये भले रिटर्न्स नहीं दे रहे थे, लेकिन अब ये बहुत अच्छे रिटर्न्स दे रहे हैं। तो आपको क्या करना चाहिए, आपका जो भी एसआईपी है आप उसको कंटिन्यू रखें। अगर आप लमसम करना चाहते थे किसी फंड के अंदर और अगर आपका दिल नहीं मान रहा है तो आप लमसम को एक बार के लिए रोक सकते हैं, होल्ड कर सकते हैं। लेकिन आप अपने पैसा मत निकालिएगा, अपना जो फोलियो है, मतलब ऐसा मत कीजिएगा, अपना आ, जो फोलियो है उसका स्कीम का वही बंद करा दें, पैसा विड्रॉ कर लें। तो दोस्तों अभी घबराना नहीं है, पैनिक नहीं होना है, आप टेंशन फ्री रहिए। जैसे ही कोई न्यूज निकल के आएगी मैं आपको पहले ही बता दूंगा कि भैया आपको क्या करना है, है ना। तो हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल को आइकन को दबा दीजिए, जिससे कि आपको कोई भी क्वांट हो गया या किसी भी तरीके की कोई भी फाइनेंशियल न्यूज है आपको मिलती रहे, स्टॉक मार्केट से रिलेटेड कोई न्यूज है वो भी आपको मिलती रहे, जो कि आपके लिए बहुत बहुत ही ज्यादा जरूरी हो, है ना। क्योंकि देखिए आप लोगों के पास इतना टाइम नहीं है कि भैया आप लोगों के बैठ के न्यूज़पेपर छानेंगे, वेबसाइट छानेंगे, ये सब चीजें ढूंढेंगे। हम लोगों का काम ही यही है और हम बैठे ही आपके लिए ये सब करने के लिए हैं। तो आपको बिल्कुल भी घबराना नहीं है। अब रही बात ये जो हर्षल पटेल जी हैं या संदीप कटारिया जी हैं, अब इनका रोल क्या रहेगा वो देखिए, हर्षल पटेल जी ऑलरेडी अब जा ही चुके हैं, Resign दे चुके हैं, उनका नोटिस पीरियड भी खत्म हो चुका है। तो अब सेबी के अंदर जो भी कंप्लायंस से रिलेटेड या कोई भी आ, जो निर्णय होगा वो संदीप कटारिया जी का होगा, क्योंकि नए Cfo साहब वही हैं। और नई अब जी जो इन्वेस्टिगेशन चल रही है सेबी की, उसके अंदर जो भी हाथ बटाएंगे वो कटारिया साहब ही बटाने वाले हैं। तो दोस्तों ये एक छोटी सी इंफॉर्मेशन थी जो मैं आपके लिए लेके हाजिर हो गया हूं। तो फिर से आपसे आग्रह है भैया हमारे साथ बने रहिएगा और अपना प्यार देते रहिएगा। कोई भी क्वेश्चन है कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, मैं आपको आंसर जरूर करूंगा टाइम निकाल, है ना। तो आज के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।